अच्छा बारवी का अर्थसास पढ़ेंगे, मैं दीपती शर्मा, आप उक अच्छा बारवी का अर्थसास का अध्यन कराएंगे, आप उन्हें बेटाई से पहले मांग का नियम, मांग की नियम की परिवासा, अर्थ, पूर्ती, फिर मांग की लोज, मांग की लोज की परिव अध्याय तीन उत्पादन तथा लागत उप्भोकता के ब्यवहार के संबन में चर्चा की है इस अध्याय में हम अगले अध्याय हम उत्पादन की ब्यवहार की जाच करेंगे एक उत्पादक अथ्वा एक फर्म विवाग जैसे श्रम मसीन, भूमी, कच्चा माल आधी को प्राप्त करता है अपनको ये सब चीज अपनको उत्पादन के लिए आविशक होती है इन गुटों के मेल से निर्मित उत्पादन करता है तब सब चीज अपनको जब मिलेंगी तब अपन उत्पादन कारेंगे और उत्पादन की प्रकिया प्रारम होगी जिसके द्वारा आदत में निर्गित परिवर्तन किया जाता है उत्पादन अत्वा फर्मो द्वारा किया जाता है तब कोई उत्पादन कारेंगे सबसे पहले आपनको एक फर्म का निर्मान करना होगा उसमें संगटन, आर्थि विवस्ता, पूंजी, श्रम, भूमी इन उत्पादन के लिए उप्योग करते हैं या निर्गित उप्भोकता द्वारा उप्योग किया जाता है फिर है उत्पादन लागत तो अपन किसी भी चीज का उत्पादन करेंगे सबसे पहले आपनको लागत लागत दे दी होगी है ना उत्पादन लागत धारना कीमत सिद् है, आपन जब किसी भी चीज का उत्पादन करेंगे तो आपनको सबसे पहले सी कीमत निश्चित करनी हो कि उसके उत्पादन में कितना वै कितनी लागत लगेगी आधारबु सिद्धान्त है उत्पादन लागत, विशलेशन, अल्पकाल एवन दिर्ग द्रश्टी में किया जाता है यहाँ पर हम अल्पकाली द्रश्टी कोण को ब्यापक रूप से अध्धन करेंगे आगतों को प्राप्त करने के लिए एक फर्म को उनके लिए कुछ देना पड़ता है इसे उत्पादन लागत कहते हैं एक बाद जब दिर्गित उत्पादन को बढ़ाया जाता है तो फर्म उसे बाजार में भीज देती है और आगम प्राप्त करती है मतलब जब अपन कोई बस्तु को उत्पादन करते हैं तो बाजार में काई के लिए आती है उत्पादन के बाद अपन उसको वित्रण के लिए बाजार में लाते हैं विक्राई के लिए तो उसके बीज का जो मतलब अपन को पूंजी प्राप्त होती है वो क्या कहलाती है बेटा लाग यह हम मानते हैं कि एक फर्म का उद्देश अधिक्तम लाप कमाना है जितना उससे प्राप्त हो सके तो लागत कितनी प्रकार है कुल लागत किसी फर्म के उत्पादन को एक निस्टिक मात्रा में उत्पादित करने के लिए जो अपन खुद करते हैं उस फर्म में कुल लागत कहा जाता जो अपन वे खुद लगाती है, लागत लगाती है, तो उत्पादन में ब्रद्धी के साथ, कुल लागत में भी ब्रद्धी होती है, कुल लागतों में समानता दो प्रकार की होती है, पहला है स्थिर या पूरक लागत, और दूसरा है परिवर्तन सील या प्रमुक लागत, त तो कित्ते बताओ, कुल लागत तो कित्ते भागों में बतला, डिवाइट किया है, इस्थिर लागत और परिवर्टन सील लागत, तो कैसे ग्याद करेंगे कुल लागत को, कुल लागत बरावर स्थिर लागत धन परिवर्टन सील लागत, तो जो कुल लागत है और जो इस्थ तो उन्वन दोनों अपराbn नाहीं प्राप्त मेंauer करूँ हों हूआ parenting हो जाएगी बदल जाएगी पहर है इस्तिर्न को यह गए तो यह नहीड श्तिक्रलगों होग में साधन के प्रयोग में लाने के लिए करदी पड़ती है साधनों से इस है उन साधनों से जिनका अल्पकार में उत्पादन की महत्रा में पलिवर्टन करना सम्भाव नहीं होता जबापन कोई वस्तिर मतला हमेसा उसका उत्पादन होगा उस से घरे लोग वस्तुर recent हो गई बेटा कापी किताबैं हो गई नमक हो गया तेल हो गया यह अल्पका रू самого यह ये हमीशा निरंतर चलने वाले उत्पादन हैं इस्थिर पूंजी या मसीन भूमी भदभवन आदी उत्पादन कारे में प्रतेक फर्म को कुछ ऐसी लागते वाहन करनी होती है जो अल्ब काल में उत्पादन की मात्ता में परिबर्तन होने पर रहती है उत्पादन पूरी तरह से बंद भी कर दिया जाए इन लागतों का कम नहीं किया जा सकता इन लागतों को इस्थिर लागत कहते हैं इस लागत को पूरत या आप्रत्यक्ष लागत भी कहते हैं कुछ बस तो आप्रत्यक्ष होती हैं पिटा जो दिखाई नहीं देती सील साधन में होते हैं जिनको अल्पकाल में उत्पादन की मात्रा के सांसाथ परिवर्तन किया जा सकता है दूसरे सब्दों में परिवर्तन सील लागत दिये गए उत्पादन में परिवर्तन होने में परिवर्तन में होने वाले कच्चे माल कि लागत समान सर्मिकों की मजदूरी इत्यादी परिवर्तन सील लागतों के सामिल होती है लागते उत्पादन की मात्रा के साथ क्या होती है परिवर्तित होती रहती है अल्पकाल में उत्पादन बंद कर देने पर या पूनता समाप्त हो जाती है इस प्रकार परिवर्तन सी लागत उत्पादन की मात्रा में प्रत्यक्ष सम्मंध होता है इस कारण परिवर्तन सी लागतों को प्रमुक लागत या प्रत्यक्ष लागत कहते हैं फिर है उत्पादन फलन बतलब जो उत्पादन किया जा रहा है इसके बारे में एक फर्म का उत्पादन, जब तब अपने एक फर्म नहीं खोलेंगे बेटा, उसका बतला उत्पादन के लिए अपनों क्या क्या चाहिए होगी कि पूंजी, कच्छा मार, भूमी, भावन, मसींद्री, ये सब अपनको उत्पादन के लिए सबसे आवशक बस्तुएं हैं, उत अधिक्तम मात्रा प्रदान करता है, जिनका उत्पादन किया जा सकता है, इसके बारे में विचार कीजिए जिसका हमने उपर जिक्र किया गया है, सरल्वता के लिए हम मान लेते हैं कि एक रसक गेहु का उत्पादन करने के लिए केवल दो निर्गित भूमी वत आश्रम का प्रयोग करता है, एक उत्पादक फलन अधिक्तम मात्रा में यह बताता है कि वह दी गई भूमी की मात्रा का उप्योग तथा दिये गए श्रम के घंटों में काम कर उत्पादन कर सकता है, बता है कोई भी भूमी है उसके लिए तो घंटों में वो क्या कर सकता है उत्पाद करता है अदिक्तम करने के लिए एक दिन में 2 क्वाgan करता है तो एक हेक्टेर भूगी का अपना पादन फलनिष सम्मंद को व्यक्ति करता है दो घंटम वो कितना काम कर सकता है एक दिन में 2 घंट citizens एक दिन में बताब वो कितने टर्म कर सकता है घंटों के साब से उत्पादन फलन उसे व्यक्त करता है उसे उत्पादन फलन कहती है उत्पादन फलन का इस प्रकार वर्णन आगत निर्गत के मद्ध सम्मंद बताता है एक हेक्टर भूमी का छेत्रफल एक दिन में किये गए काम के घंटों में ब्रद्धी होती है उत्पादन में ब्रद्धी होगी जब घंटों में काम करेगा तो उसके उत्पादन में भी क्या होगी ब्रद्धी होगी किसी भी हैक्टर भूमी का चेत्रफल केवल एक उत्पादन गेहूं होगा परिवासा के अनुसार निर्गित को किसी भी इस्तर पर अधिक्तम आधित को लेना एक उत्पादन फलन आधितों के कुसल उपयोग का अध्यन करता है। कुसलता का यहां अभी प्राय है निर्गित को उसी इस्तर पर अधिक्तम उत्पादन संभव नहीं है। उत्पादन फलन के क्रिया में फर्म जिन लागोतों का उपयोग करती है वो उत्पादन का कारक कहलाती हैं। अपने अपने निर्गितों को उत्पादन के क्रम में एक फर्म कितने भी विभिन्न आगोतों का प्रयोग कर सकती है। मतलब किसी भी कारे को करने के लिए उत्पादन को करने के लिए एक फर्म विभिन्ने प्रकार की आगोतों का प्रयोग कर सकती है इस प्रकार एक ऐसी फर्म पर विचार करें तो केबल उत्पादन के दो कार श्रम पूंजी हमारा उत्पादन फरन इसलिए अधिक्तम उत्पादन की मात्रा को बताता है जो उत्पादन के कालुकों में श्रम, पूंजी के विभिन सहयोग के उपयोग को प्राप्त किया जा सकता है तो उत्पादन के लिए क्या क्या जरूरी है बीटा? श्रम, पूंजी और सहयोग इन सबसे उत्पादन के लिए सरल हो जाती है फिर उत्पारदन अल्पकाल या दीर्गकाल इसके पूर्व हम कोई अन्निविशलेशन आरंब कर दे संकल और अल्पकाल तथा दीर्गकाल पर चर्चा महटपूर्ण होगी अल्पकाल को कम से कम एक कारत पूंजी में परिवर्तन नहीं करा किया जा सकता अतव है इस्थिर रहता है निर्गित इस्थर में परिवर्तन को लाने के लिए फर्म के बर दूसरे कारकों में परिवर्तन कर सकती है जो कारक इस्थिर कारक कहलाता है इस तिरी कारक में बेटा वोई भवन, भूमी, मसीनरी जबकि दूसरा कारक जिस पर फर्म परिवर्तन कर सकती है वे परिवर्तित कारक कहलाती है तो कोई भी फर्म में अगर अगर अपन काम करते हैं तो परिवर्थित कारक मतब समय के अनुसारों को अपन परिवर्थित कर सकते हैं दीर के काल में उत्पादन के सभी कारक में परिवर्थन लाया जा सकता है फर्म निर्गित में विविन नुस्तरों का उत्पादन करने के लिए दीर के काल में कारकों के साथ साथ विविन ने परिवर्ण ला सकती है किसी भी विषेश उत्पादन प्राक्रम्प में दीर काल का साधारन तथा अलपकाल की तुलना में एक ही समय अंत्रा को प्रगट करता है विविन उत्पादल उक्रणों के लिए कला अवधी विन हो सकती है अल्प काल तथा दीर काल में दो दिनों महिनों अत्वा वर्षों के रूप में परिवासित किया परिवासित करना उचित नहीं होगा वितलब जो दीर काल है उनको बहुत ज़र समय के लिए परिवासित करना उचित नहीं होगा क्योंकि कोई भी काल दीर काल तक चलते तो हैं पर समय के साथ साथ उनमें कुछ थोड़े मोड़े परिवर्तन होते रहते हैं अर्प अवदी में समान्ता इस लेश्टि को ध्यान में रखकर परिवासित कर सकते हैं और सभी आगत परिवर्धित अथ्वा नहीं है फिर है सीमान्त लागत सीमान्त लागत की धार्णा का अर्थ सास्त्र में बहुत महत्कून इस्थान है बस्तु की एक आंत्रिक इकाई का उत्पादन करने से कुल उत्पादन में जो अंतर होता है उसे सीमांत लागत कहते हैं तब कोई बस्तु का उत्पादन करते हैं तो उसमें आंत्रिक इकाई का उत्पादन करने से कुल लागत में जो अंतर आता है अंतर मतलब लाग, उसे सीमान्त लागत कहते हैं सीमान्त लागत की प्रमुक परिवासा निमलिकित है सेमिल्सर में दिये बेटा सीमान्त लागत कुछ लागतों में ब्रद्धी जो किसी फर्म के उत्पादट में एक आंत्रिक इकाई को अधिक उत्पादट करने के लिए प्राप्त होती है सीमान्त लागत कैसे प्राप्त की जाती है सीमान्त लागत बराबर कुल लागत में परीवर्तन बटे उत्पादन की मात्रा में परीवर्तन तो कुल लागत अपन लगा रहे हैं अगर उसमें कुछ जादा लागत लगगे उसे परीवर्तन लागत और उत्पादन की मात्रा में व्रद्धी जब अपन कुछ ज्यादा लागत लगाएंगे तो पादन की मात्रा में भी क्या होगी बेटा व्रद्धी होगी सीमान्त लागत में उप्युक्त विशलेशन को स्पष्ट किया है सीमान्त लागत परिवर्टन सील लागत में परिवर्टन के कारण उत्पन होती है दूसरा सीमान्त लागत इस्ठर लागत में पूर्टा स्वतंत्र होती है और सीमान्त लागत का आकार भी परिवर्टन सील अनुपातों के नियम के कारण यू आकार के समान होता है चौता है सीमान्त लागत कुल लागत में परिवर्तन की दर को क्या करती है बताती है तो ये सीमान्त लागत के उप्युक्त विशलेशन है ये चार है इससे सपस्ट होता है कि सीमान्त लागत कैसे परिवर्तन सीर है तो सीमान्त लागत और और औसत लागत में सम्मंद उसीमानत लागत और उसत लागत में घनिस सम्मन्द है बेटा इसका तालिका दी हुई है उसमें उत्पादन का रहे है तो उत्पादन की हिकाईया दी हुई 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 बेटा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और कुल लागत दी हुई है तिसे कुल लागत है अपने 500 रुपे वैय किये 800, 900, 950, 980, 1000, 1100 यह अपनी कुल लागत हो गई और यह अपन की ओसत हाना तो अपन ओसत लागत क्या लगा रहे हैं और अपन कुछ से क्या प्राप्त हुई सीमान्त लागत प्राप्त हुई तो उसके बीच का अंतर हो गया है थीखे वीटा उप्यक्त तालिका से इसपस्ट है कि ओसत लागत एवं सीमान्त लागत दोनों उत्पादन के कुल लागतों के आधार पर निकाले जाते हैं अथाथ ओसत लागत बराबर कुल लागत बटे उत्पादन लागत और सीमान्त लागत लागत ग्याद करने के लिए कुल लागत में परिवर्थन भटे उत्पादन की एक मात्रा के अत्सित एकाई उसको ग्याद करने के लिए उत्पादन में ब्रद्धी होने पर जब किसी ओसत लागत घटती है तो सीमानत लागत में कैसी हो जाती है बेटा कम हो जाती है और उत्पादन के ब्रद्दी के फलसरूप औसत लागत बढ़ती है तो सीमानत लागत से औसत लागत होती है सीमानत लागत औसत लागत के अपेच्छा सीगरता से बढ़ना प्रारंब कर देती है इसका अर्थ है कि सीमान्त लागत वक्र और उसत लागत वक्र उस बस्तू पर करता है जिसमें उसत लागत कैसी होती है न्यूनितम मतला बराबर होती है जब उसत लागत न्यूनितम होती है तो बिंदू अनुकूलतम उत्पादन शमता पर बिंदू होती है उस बिंदु का उत्पादन न्यून तम लागा तो आधिक तब उत्पादन को प्राप्ट कर सकता